नमस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल यू आर गॉड इस यूट्यूब चैनल में आपको अपने अलग-अलग अध्यात्मी कनुगूतियां बता रहा हूँ और यह बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि देखिए जो भगवान है वो कैसे काम कर रहे हैं मारी जिन्दगी में अब देखिए जब में वीडियो बनाता हूँ न तो होता क्या है कि एक मतलब इना जो मतलब रियल लाइफ में इस प्रकार के गटना करम बनने शुरू हो जाते हैं कि मैं जो कुछ भी आपको बताता हूँ न किसी भी वीडियो में तो मतलब उसी से संब न किन्म बननना जो को जाते हैँ कि मतलब इस प्रकार यहाँ हो जब योक सागना तबसार सो कि रा इन्सान थोड़ा चेतन होना शूरू होता है तो फिर उसको यह सब बातने समझ में आने शुरू हो और इसको conscious होना कहते है, conscious होना, ठीक है, मतलब कोई भी थोड़ी consciousness बढ़ जाती है, हमारे अंदर चेतना बढ़ जाती है, देदर करके, तो उससे हम लोग थोड़ी ज्यादा aware हो जाते है, ज्यादा sensitive हो जाते है, ठीक है, तो अब देखिए, जब मैं कोई भी, अब जैसे मैं आ काली हो जाती है, और ऐसी आवाजे निकालती है, कि उनके मुझे की पर मतलब हो है जो दूर दूर तक और राक्षचों का सब का संहार करती है, और वड़ा ही मतलब डरावना रूप होता है उनका, और उसमें उनको बिल्कुल होश नहीं रह था, आपने वो कथा सुनी होगी जब भगवान शिव के चाती पर पेर रख दिया था उन्होंने, मतलब उनको शांत करने के लिए बगवान को जमीन पर लेटना पड़ा था, ऐसा हुआ था ना, कथा सुनी होगी आपने, तो बिल्कुल वैसा का वैसा है, एक मतलब दरश्य में ने देखा, उसमें देखा कि एक विल्कुल काली, साउले रंकी, एक महिला, और वो ऐसी डराउनी आवाजे मुझे से निकालती हुए, आगे बड़ रही है, और पूरा अंधेरा था पूरी कली में, और एक जो व्यक्ति थे, वो उनको शांत करने में लगे हुए थे, मतलब किसी तरीके से कंट्रोल करने में, उनको लगे हुए थे, मैं भी था हूँ, आपकर और और बी सब लोग डरके मारेते दर्दर्राउ चुप रहे थे, मैं भी डरके मारेट चुप रहा था, यह सारा का सारा जो धरशी था यह था मताकाली और भगवान शिवुका, वो जो महिला थी, वो थी मताकाली, और वो जो उनको शांत कराने की कोशिश कर रहे थे वो थे भगवान शीवु। मतलब यह जो कथाएं हैं ना हमारी धार्मिक कथाएं जिनके बारे में मतलब अधिकांश लोगों को तो यह लगता है कि यार यह सब तो बिल्कुल सिर्फ कपोल कल्पना है सच्चा इसे कोई लेन देना नहीं है वो सब सच हैं लेकिन होता क्या है कि हमारी जिन्दिटी व Intlai Madhan करते हैं तो वो सारे आयाम भी थो हैं हमारी जिंदगी में, उनको हम अपने से अलग कैसे कर सकते हैं, तो उस तरीके से अगर आप सोचेंगे ना, तो फिर आपको पता लगेगा कि सब कुछ, जो कुछ कथाएं, कहानियां, जो कुछ भी हमको सुनाई गई, जो बताई गई, वो सब कही हम आलेती थी क्या तो अग्यूत, पहतं हुआभा चाले में हमकुएंगे के नहीं हादी। आप कर दो झाएंगे नारे ये, जोस वान हैं minutes, के येमेल, का भी हमवादी हुंएंगे के लगारा आ trollूएंगे के से वगे हम